हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका UPSC with DS में, जिसमें हम पढ़ रहे हैं दृष्टि 2023, जो 1 मई 2022 से 15 अप्रैल 2023 की समसामयिकी घटनाओं पर आधारित है। इसमें हम इसका वैज्ञानिक परिदृश्य को पढ़ रहे थे। अब तक इसमें हमने तीन लेक्चर इसके कंप्लीट किए हैं। अब इसका जो चौथा लेक्चर आएगा वो पर्यावरण विज्ञान से संबंधित रहेगा कि इसमें क्या आ, क्या क्या एक साल के अंदर घटनाएं घटित हुई, उन सब के बारे में एक एनालिसिस करेंगे। इसमें पहला टॉपिक आता है कि अखिल भारतीय बाघ आकलन 2022 के बारे में। 9 अप्रैल 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अखिल भारतीय बाघ आकलन के पांचवें चक्र के परिणाम जारी किए। इन परिणामों को स्टेट ऑफ टाइगर्स 2022 नामक रिपोर्ट के द्वारा संकलित किया गया और इस रिपोर्ट के अनुसार 2022 में बाघों की संख्या तीन हज़ार एक सौ सड़सठ तक पहुंच गई है। उल्लेखनीय है कि वर्ष 2018 में भारत में बाघों की संख्या दो हज़ार नौ सौ सड़सठ दर्ज की गई थी और अभी प्रेजेंट में तीन हज़ार एक सौ सड़सठ दर्ज की गई है। 2018 से 2022 के मध्य भारत में बाघों की संख्या में छः दशमलव चौहत्तर प्रतिशत की वृद्धि हुई है। उल्लेखनीय है कि नवीनतम गणना के तहत एक वर्ष से अधिक आय के कुल तीन हज़ार अस्सी व्यक्तिगत बाघों के चित्र खींचे गए। भारत में इस प्रकार बाघों की न्यूनतम आबादी तीन हज़ार एक सौ सड़सठ अनुमानित की गई है। भारत में कुल बाघों की संख्या 2022 के अनुसार शिवालिक की पहाड़ियों एवं गंगा के मैदानी क्षेत्रों में बाघों की संख्या 804 है। मध्य भारतीय क्षेत्र एवं पूर्वी घाट में बाघों की संख्या एक हज़ार एक सौ इकसठ है, जो कि सर्वाधिक है। फिर आता है पश्चिमी घाट क्षेत्र में बाघों की संख्या 824 है। उत्तर पूर्वी पहाड़ियाँ एवं ब्रह्मपुत्र के मैदानी क्षेत्र में बाघों की संख्या एक सौ चौरानवे है और सुंदरबन में इसकी संख्या 100 है। तो इसमें टोटल मिलाकर तीन हज़ार अस्सी बाघों की संख्या है। रानीपुर उत्तर प्रदेश शिवालिक परिदृश्य और मध्य प्रदेश मध्य भारतीय क्षेत्र में के मध्य तीन बाघ उभयनिष्ठ हैं और अतः ये सभी परिदृश्यों को कुल जोड़ से तीन को घटा दिया गया। मतलब प्रेजेंट में Bharat states of tigers report के अनुसार भारत में तीन हज़ार एक सौ सड़सठ तक बाघ पहुंच चुके हैं, जिसमें 2012 में दो हज़ार नौ सौ सड़सठ थे और भारत में बाघों की संख्या छः दशमलव चौहत्तर प्रतिशत की वृद्धि दर्ज हुई है और इसमें सर्वाधिक बाघ उत्तर भारत के भारतीय क्षेत्र एवं पूर्वी घाट में एक हज़ार एक सौ इकसठ हैं। अब पढ़ते हैं प्रोजेक्ट टाइगर के 50 वर्ष। एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को भारत सरकार द्वारा बाघ के संरक्षण बढ़ावा देने प्रोजेक्ट टाइगर को लॉन्च किया गया था। प्रोजेक्ट टाइगर विश्व में अपनी तरह की सबसे बड़ी प्रजाति संरक्षण पहल है। एक अप्रैल 2023 को प्रोजेक्ट टाइगर की स्थापना के पाँच पचास वर्ष पूरे हो गए।
9 अप्रैल 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मैसूर कर्नाटक स्थित मैसूर विश्वविद्यालय में प्रोजेक्ट टाइगर के 50 वर्ष पूरे होने पर पूरे होने के स्मरणोत्सव पर कार्यक्रम का उद्घाटन किया। उन्होंने प्रोजेक्ट टाइगर के 50 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में एक स्मारक सिक्का भी जारी किया। उल्लेखनीय है कि प्रोजेक्ट टाइगर पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय की एक केंद्र प्रायोजित योजना है जो निर्दिष्ट बाघ अभ्यारण्यों में बाघ संरक्षण के बाघ राज्यों को केंद्रीय सहायता उपलब्ध कराती है। प्रोजेक्ट टाइगर के 50 वर्ष पूरे हुए, जिसे 1 अप्रैल 1973 को स्थापित किया गया था तथा इस प्रोजेक्ट टाइगर को विश्व में अपनी तरह की सबसे बड़ी प्रजाति संरक्षण पहल के रूप में जाना जाता है और इसे 9 अप्रैल 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मैसूर कर्नाटक स्थित मैसूर विश्वविद्यालय में प्रोजेक्ट टाइगर के 50 वर्ष पूरे होने के स्मरणोत्सव में कार्यक्रम का उद्घाटन किया। अब पढ़ते हैं इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस के बारे में। 9 अप्रैल 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इंटरनेशनल बिग कैट्स अलायंस को लॉन्च किया। यह अलायंस विश्व के सात प्रमुख बिग कैट्स यथा बाघ, शेर, तेंदुआ, हिम तेंदुआ, प्यूमा, जगुआर और चीता के संरक्षण एवं सुरक्षा को ध्यान केंद्रित करता है। इस अलायंस के सदस्यों में इन प्रजातियों को शरण देने वाले देश शामिल होंगे। इसमें इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस का कब कहाँ लॉन्च किया गया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा लॉन्च किया गया। इसके अंतर्गत सात प्रमुख बिग कैट्स हैं, जिसमें आता है पहला बाघ, दूसरा शेर, तीसरा तेंदुआ, चौथा हिम तेंदुआ, पांचवा प्यूमा, छठवां जगुआर और चीता। इसमें के संरक्षण और सुरक्षा को ध्यान केंद्रित करता है। अब पढ़ते हैं इंडियन एनर्जी एक्सचेंज भारत का पहला कार्बन तटस्थ पावर एक्सचेंज बना। 14 दिसंबर 2022 को इंडियन एनर्जी एक्सचेंज कार्बन तटस्थ पावर एक्सचेंज घोषित किया गया। यह कार्बन तटस्थ घोषित होने वाला भारत का पहला पावर एक्सचेंज है। भारत का पहला पावर एक्सचेंज है। इंडियन एनर्जी एक्सचेंज भारत का प्रमुख ऊर्जा बाजार है जो विद्युत, नवीनीकरणीय ऊर्जा और प्रमाण पत्रों के भौतिक वितरण के लिए एक राष्ट्रव्यापी स्वचालित ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म प्रदान करता है। यह भारत का पहला पावर एक्सचेंज बना हुआ है। अब पढ़ते हैं कार्बन तटस्थता का अर्थ क्या है। किसी व्यक्ति, कंपनी या देश की को कार्बन तटस्थता के रूप में जाना जाता है यदि वह अपनी दिन प्रतिदिन की गतिविधियों द्वारा वायुमंडल में मुक्त की जाने वाली कार्बन डाइऑक्साइड को उनके द्वारा वायुमंडल से अवशोषित या हटाई जाने वाली CO2 की मात्रा से संतुलित कर देते हैं। किससे? किसी व्यक्ति, कंपनी या देश को कार्बन तटस्थ के रूप में जाना जाएगा यदि वह दिन प्रतिदिन की गतिविधियों द्वारा वायुमंडल में मुक्त की जाने वाली कार्बन डाइऑक्साइड को उनके द्वारा वायुमंडल से अवशोषित या हटाई जाने वाली CO2 की मात्रा को संतुलित कर देते हैं। इसे ही शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन कहा जाता है क्योंकि समग्र रूप से वायुमंडल में जोड़ी जाने वाली CO2 शून्य होती है। अब पढ़ते हैं नीलगिरी तहर के परियोजना के बारे में। 28 दिसंबर 2022 को तमिलनाडु ने अपने राजकीय पशु नीलगिरी तहर के संरक्षण हेतु नीलगिरी तहर परियोजना को मंजूरी दी। भारत में इस तरह की यह पहली परियोजना है और इसे पाँच वर्ष की अवधि के लिए लागू किया जाएगा, जो 2022 से 2027 तक होगी। नीलगिरी तहर के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से 7 अक्टूबर को नीलगिरी तहर दिवस के रूप में मनाया जाएगा। और नीलगिरी तहर पर्वतीय क्षेत्रों में पाया जाने वाला एक खुरदार जानवर होता है। अब पढ़ते हैं भारत में चीते के पुनर्वास के बारे में। 17 सितंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जंगली चीते को कुनो राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में रहने के लिए मुक्त कर दिया है। इन चीतों को नामीबिया से लाया गया है। जिन आठ चीतों को, को कुनो राष्ट्रीय उद्यान में छोड़ा गया है उनमें पाँच चीते, पाँच मादा चीते और तीन नर चीते शामिल हैं। उल्लेखनीय है कि वर्ष उन्नीस सौ बावन में देश में विलुप्त घोषित हो चुके चीते की लगभग सात दशकों बाद भारतीय भूमि पर वापसी हुई है। इस क्रम में 18 फरवरी 2023 को दक्षिण अफ्रीका से लाए गए बारह चीतों को कुनो राष्ट्रीय उद्यान में रहने के लिए मुक्त किया गया। ज्ञातव्य है कि चीतों को भारत में पुनर्वास प्रोजेक्ट चीता के तत्वाधान में संभव हुआ है, जो किसी विशाल जंगली मांसाहारी जानवर के अंतर महाद्वीपीय स्थानांतरण की विश्व की प्रथम परियोजना है। नामीबिया से भारत में चीतों के स्थानांतरण में नामीबिया स्थित एक अंतर्राष्ट्रीय गैर लाभकारी संगठन चीता कंजर्वेशन फंड की भी महत्वपूर्ण भूमिका रही है। प्रत्येक चीते के गले में एक सैटेलाइट कॉलर पहनाया गया है, जो GPS V V H F radio collar पहनाया गया है, ताकि उनकी निगरानी और व्यक्तिगत पहचान हो सके। उल्लेखनीय है कि चीते की वो प्रजाति है जो भारत में विलुप्त हो गई थी और वह एशियाई चीता का वैज्ञानिक नाम एसिनॉक्स जोबेटस बेनाटिकस है, जबकि वह प्रजाति जिसे नामीबिया से भारत ला में लाकर बसाया गया वह अफ्रीका चीता का वैज्ञानिक नाम एक्रिनोमक्स जोबेटस जोबेटस है। यह इसके प्रमुख विशेषता है। भारत में चीते का पुनर्वास कहाँ किया गया है? यह कुनो राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में किया गया है। यहाँ चीते कहाँ से लाए गए हैं? नामीबिया से। कितने चीते? आठ चीते, जिसमें पांच मादा तीन नर। और भारत में चीतों को भारतीय भूमि पर कब वापस सात दशकों बाद उन्नीस सौ बावन में देश में विलुप्त घोषित कर दिया गया था। और 18 फरवरी 2023 को दक्षिण अफ्रीका से लाए गए बारह चीतों को कुनो राष्ट्रीय उद्यान के लिए मुक्त कर दिया गया है। और यह अंतर महाद्वीपीय स्थानांतरण की विश्व की प्रथम परियोजना है तथा इसमें प्रत्येक चीते के लिए एक GPS V H F radio collar पहचाना पहनाया गया है, जिससे उसकी निगरानी और व्यक्तिगत पहचान होने के लिए। अब पढ़ते हैं चीता के बारे में महत्वपूर्ण तथ्य। चीता का वैज्ञानिक नाम एक्रिनोक्स जुबेटस है। विश्व में सबसे तेज दौड़ने वाला स्थलीय स्तनधारी है। आईयूसीएन के अनुसार विश्व में वयस्क चीतों की कुल ज्ञात संख्या लगभग छः हज़ार पाँच सौ सत्रह अनुमानित है।
अफ्रीका महाद्वीप में चीतों की आबादी मुख्यतः नामीबिया, दक्षिणी अफ्रीका एवं बोत्सवाना आदि देशों में पाई जाती है। विश्व में किसी देश के संदर्भ में चीतों की सबसे ज़्यादा संख्या नामीबिया में है। इसी कारण इसे the cheetah capital of the world के उपनाम के नाम से जाना जाता है। वैश्विक रूप से संकटग्रस्त प्रजातियों की आईयूसीएन लाल सूची में चीतों को सुवेद्य सूची में वर्गीकृत किया गया है, जबकि एशियाई चीता, जिसका अस्तित्व अब केवल ईरान में ही है, गंभीर रूप से संकटग्रस्त घोषित किया गया है। वर्ष उन्नीस सौ बावन में भारत सरकार ने चीते को भारत में विलुप्त घोषित कर दिया था और लिखित इतिहास में भारत में विलुप्त होने वाला यह एकमात्र बृहत स्तनधारी है। इससे संबंधित इम्पोर्टेंट पॉइंट है। अब पढ़ते हैं महेंद्रगिरी पहाड़ी जैव विविधता विरासत स्थल के बारे में। 25 नवंबर 2022 को उड़ीसा सरकार ने एक अधिसूचना के माध्यम से महेंद्रगिरी पहाड़ी को जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया है। यह उड़ीसा के द्वितीय जैव विविधता स्थल है तथा मंदरूरु मंदसरू सरू कंदमान जिला उड़ीसा का प्रथम जैव विविधता स्थल है, जिसमें पहला जैव विविधता स्थल है उड़ीसा का मंदसरू का कंदमान जिला और पहला जो दूसरा वाला विरासत स्थल है वह भी उड़ीसा का ही है, वह महेंद्रगिरी पहाड़ी पर स्थित है। इसे 12 मार्च 2019 को जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया था और 22 नवंबर 2022 को तमिलनाडु सरकार ने अरिक अरीटा पट्टी को तमिलनाडु का पहला जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया है। किसे? 22 नवंबर 2022 को किसे? तमिलनाडु का अरिटा पट्टी को तमिलनाडु का पहला जैव विविधता स्थल घोषित किया है। महेंद्रगिरी पहाड़ी गजपति जिले के पराला खेमुंडी संभाग में स्थित है। अरिटापट्टी जैव विविधता विरासत स्थल मदुरई जिले में अरिटापट्टी तथा मीनाक्षीपुरम गांवों में एक सौ तिरानवे दशमलव दो सौ पंद्रह हेक्टेयर क्षेत्र में विस्तृत है। जैव विविधता अधिनियम 2002 की धारा सैंतीस राज्यों में जैव विविधता विरासत स्थलों को घोषित करने संबंधी प्रावधान शामिल है। राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण के अनुसार वर्तमान में भारत में छत्तीस जैव विविधता विरासत स्थल हैं और तथा भारत का पहला जैव विविधता विरासत स्थल नल्लूर नल्लूर टेमेरिंड ग्रोव जो बेंगलुरु कर्नाटक में स्थित है, इसे जनवरी 2007 में जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया। महाराष्ट्र एवं त्रिपुरा में सर्वाधिक पाँच जैव विविधता विरासत स्थल हैं। गौरतलब है कि उत्तर प्रदेश में जैव विविधता विरासत स्थलों की संख्या एक है, जबकि मध्य प्रदेश में तीन है। वहीं बिहार में जैव विविधता स्थल नहीं है। कहाँ नहीं है? बिहार में कोई जैव विविधता स्थल नहीं है। उत्तर प्रदेश में एक जैव विविधता स्थल है और मध्य प्रदेश में तीन है। महाराष्ट्र त्रिपुरा त्रिपुरा में पाँच है, जो पाँच जो कि सर्वाधिक है। और जनवरी 2007 में जैव विविधता विरासत स्थल को घोषित किया गया। भारत का पहला जैव विविधता विरासत स्थल नल्लूर टेमेरिंड बेंगलुरु कर्नाटक में स्थापित किया गया और प्रेजेंट में छत्तीस जैव विविधता स्थल भारत में है। भारत में घोषित जैव विविधता स्थल के बारे में, जिसमें पहला पहला जो है नल्लूर नूर टेमिरिंड ग्रोव जो बंगलुरु कर्नाटक में है। दूसरा आता है होग्रेकन चिकमंगलूर कर्नाटक। तीसरा आता है university of agriculture sciences Gandhi Krishi Vigyan Kendra Bengaluru Karnataka. चौथा आता है अम्बरागुडा सिमोगा कर्नाटक में। फिर ये सभी कर्नाटक के हैं। अब आता है महाराष्ट्र में ग्लोरी ऑफ अल्लापल्ली जो गढ़चिरौली में है। टोंगलू जो दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में है। धोत्रे दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में है। फिर एट नंबर पर आता है डायलोंग गांव जो तामेंगलोंग मणिपुर में स्थित है। नौवें नंबर पर आता है अमीनपुर झील संगारेड्डी तेलंगाना में। दसवें नंबर पर आता है माजुली जो असम में है। ग्यारहवें नंबर पर आता है घड़ियाल पुनर्वास केंद्र जो लखनऊ उत्तर प्रदेश में है, जो कि एकमात्र है। चिल्कीगढ़ कनक गुदुर्गा झाड़ग्राम पश्चिम बंगाल में है। खलाकुर सी एम कमईलंग रीभोई रीभोई मेघालय में है। मंदसरू कंधमाल उड़ीसा में है, जिसे हाल ही में जैव विविधता स्थल घोषित किया गया है, जो इसका उड़ीसा का पहला जैव विविधता स्थल है। पूर्वतली राय उत्तरी गोवा गोवा का है। नारो हिल्स सतना मध्य प्रदेश का है। पातालकोट छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश। असरामम कोल्लम केरल का है। बम्बार्डे मिस्टारिका स्वयं सिंधुदुर्ग महाराष्ट्र का है। गणेश सिंह खिंद गार्डन पुणे महाराष्ट्र का है। लंदौर खोरी जलगांव महाराष्ट्र का है। सिस्तुरा हिरण्याकेशी सिंधुदुर्ग महाराष्ट्र का है। Baneshwar Shiva Dighi Cooch Behar Paschim Bengal. Second grove at Sural Bhatori monastery Chamba Himachal Pradesh. High altitude meadow Hudon Bhatori Chamba Himachal Pradesh. Birch pine forest patch Nain Nahar Lahaul Spiti Himachal Pradesh. Baramulla waterfall Khowai Tripura में है। उनाकोटी उनाकोटी त्रिपुरा में है। शिलाचरी गुफाएं गोमती त्रिपुरा में है। और डेबारी चाबूमुरा यह गोमती त्रिपुरा में स्थित है। मतलब गोमती त्रिपुरा में दो है, शिलाचारी शिलाचरी गुफाएं और डेबारी या चाबूमुरा। बैटलिंग शिव एंड इट्स सराउंडिंग्स उत्तरी त्रिपुरा जिला में है, जो त्रिपुरा में स्थित है। और फिर आता है अमरकंटक जो अमूरपुर मध्य प्रदेश में है। हांज हौजंग टॉर्टॉइस लेक यह दीमा हसाओ हसन असम में है। और Borjuli wild rice site Sonitpur Assam में है। अरिटापट्टी मदुरई तमिलनाडु में है। और महेंद्रगिरी हिल गजपति उड़ीसा में, जिसे हाल ही में इसे जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया है। और उड़ीसा का पहला जैव विविधता स्थल है मंदसरू कंधमाल जिला में है। अब पढ़ते हैं ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र के बारे में। 26 अक्टूबर 2022 को पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा जारी विज्ञप्ति के अनुसार दो भारतीय समुद्र तटों को ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र प्रदान किया गया, जिसमें पहला आता है थुंडी तट मिनिकाय और दूसरा आता है कदमत तट आता है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा, ये दोनों ही तट लक्षद्वीप में स्थित हैं। इसके साथ ही भारत में अब तक कुल बारह समुद्री तट को ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र प्राप्त हो चुका है। अब तक विश्व के पचास देशों में पाँच हज़ार छियासठ समुद्र तटों, बंदरगाहों एवं पर्यटन नौकाओं को ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र प्रदान किया जा सका है। ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए बारह बारह भारतीय समुद्र तट हैं। पहला आता है शिवराजपुर गुजरात, दूसरा आता है घोघला द्वीप दादरा एवं नागर हवेली एवं दमन और दीव, तीसरा आता है पदुबिद्री कर्नाटक, चौथा आता है कासरकोड कर्नाटक, पांचवा आता है कप्पड़ केरल, छठवां कोवलम तमिलनाडु, सातवां ईडन पुदुचेरी, आठवां ऋषिकोंडा आंध्र प्रदेश, नौवां गोल्डन उड़ीसा, राधानगर स्वराज द्वीप अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में स्थित है, थुंडी तट और कदमत तट को लक्षद्वीप में स्थापित किया गया। ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र हाल ही में किसको दिया गया? लक्षद्वीप के दो द्वीप, दो तट, थुंडी तट मिनिकाय और तदमत तट को दिया गया है, जो किसके द्वारा दिया जाता है? यह पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा जारी विज्ञप्ति के अनुसार यह प्रमाण पत्र दिया जाता है। प्रेजेंट में कितने सम, बारह समुद्र तट को ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र प्राप्त है और अब तक विश्व में पचास देशों में पाँच हज़ार छियासठ समुद्र तटों, बंदरगाहों और पर्यटन नौकाओं को ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र प्राप्त किया जा चुका है। ब्लू फ्लैग कार्यक्रम के बारे में फाउंडेशन फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन द्वारा ब्लू फ्लैग सहित कुल पाँच पाँच कार्यक्रमों का संचालन किया जाता है। ब्लू फ्लैग समुद्र तटों, बंदरगाहों तथा नौका पर्यटन संचालकों संचालकों द्वारा कार्यक्रमों का संचालन संचालकों को प्रदान किए जाने वाले विश्व के सर्वाधिक मान्यता प्राप्त इको लेबल में से एक है। ज्ञातव्य है कि ब्लू फ्लैग समुद्र तट विश्व में सबसे स्वच्छ समुद्र तट समझे जाते हैं। अब पढ़ते हैं देश के तिरपनवें बाघ अभ्यारण्य के बारे में। 19 अक्टूबर 2022 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा रानीपुर बाघ अभ्यारण्य के गठन की अधिसूचना जारी की गई। कहाँ पर? जो चित्रकूट जिले में स्थित है। यह देश का तिरपनवा बाघ अभ्यारण्य है। राज्य सरकार द्वारा रानीपुर बाघ अभ्यारण्य की अधिसूचना जारी करने से पूर्व एक क्षेत्र में तेईस हजार इकतीस दशमलव जीरो जीरो हेक्टेयर क्षेत्र को वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर में रानीपुर वन्य जीव विहार के रूप में अधिसूचित किया गया था। रानीपुर बाघ के अभ्यारण्य उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन क्षेत्र होते हैं, जिनमें बाघ, तेंदुए, स्लोथ रीछ, चित्तीदार हिरण, सांभर और चिंकारा जैसे जीवों का वास होता है। इसमें कई प्रकार के पक्षियों, सरीसृपों की प्रजातियां भी पाई जाती हैं की प्रजातियां भी पाई जाती हैं। पन्ना टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश और रानीपुर बाघ अभ्यारण्य एक दूसरे के करीब स्थित हैं, जो बाघों की आवाजाही के लिए एक महत्वपूर्ण गलियारा है। रानीपुर बाघ अभ्यारण्य का जो आंतरिक क्षेत्र है वह दो सौ तीस दशमलव इकतीस वर्ग किलोमीटर है। बफर क्षेत्र दो सौ निन्यानवे दशमलव जीरो पाँच वर्ग किलोमीटर है और संपूर्ण क्षेत्र पाँच सौ उनतीस दशमलव छत्तीस वर्ग किलोमीटर है। रानीपुर बाघ अभ्यारण्य के बाघ अभ्यारण्य से संबंध में यह एक तिरपनवा बाघ अभ्यारण्य है। यह उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले में अवस्थित है और यह पन्ना टाइगर रिजर्व और रानीपुर बाघ टाइगर रिजर्व एक दूसरे के करीब स्थित है और बाघों की आवाजाही के लिए एक महत्वपूर्ण गलियारा प्रदान करते हैं। और उत्तर प्रदेश में स्थित बाघ अभ्यारण्य के बारे में पहला आता है दुधवा जो 2010 में स्थापित हुआ था, जिसका कुल क्षेत्र दो हज़ार दो सौ एक दशमलव सतहत्तर है। दूसरा आता है अमनगढ़ क्षेत्र जो कार्बेट टाइगर रिजर्व में है, इसमें 2012 में स्थापित किया गया तथा यह अस्सी दशमलव साठ कुल क्षेत्रफल में स्थित है। फिर आता है तीसरे नंबर पर आता है तीसरे नंबर पर आता है पीलीभीत जो 2014 में स्थापित किया गया था, 2014 में स्थापित किया गया था और यह सात सौ तीस दशमलव पच्चीस कुल क्षेत्रफल में स्थित है। उसके बाद आता है रानीपुर जो चौथा है, जिसे जिसे 2012 में स्थापित किया गया था। यह पाँच सौ छब्बीस दशमलव उनतीस दशमलव छत्तीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में कुल क्षेत्र में फैला हुआ है। उत्तर प्रदेश के चार कौन कौन से हैं? दुधवा, अमनगढ़ क्षेत्र, पीलीभीत और रानीपुर। भारत में बाघ परिदृश्य के भारत में भारत में बाघ आवासित वनों को निम्नलिखित परिदृश्यों में वर्गीकृत किया गया। पहला आता है शिवालिक की पहाड़ियाँ एवं गंगा का मैदान क्षेत्र, दूसरा आता है भारतीय मध्य मध्य भारतीय क्षेत्र, तीसरा आता है पूर्वी घाट, चौथा आता है पश्चिमी घाट और पांचवा आता है उत्तर पूर्वी पहाड़ियाँ एवं ब्रह्मपुत्र मैदान और छठवां है सुंदरबन क्षेत्र। भारत का पहला स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य के बारे में 12 अक्टूबर 2022 को तमिलनाडु सरकार ने भारत के पहले स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य के गठन की अधिसूचना जारी की। इसे कदावुर स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य के नाम से जाना जाता है। इस अभ्यारण्य का विस्तार तमिलनाडु के करूर और डिंडीगुल जिलों में होगा। इसका क्षेत्रफल है एक ग्यारह हज़ार आठ सौ छः दशमलव छिहत्तर हेक्टेयर में यह विस्तृत है और ये यहाँ स्लेंडर लॉरिस छोटे निशाचर प्राइमेट या नरवानर होते हैं जो दक्षिण भारत एवं श्रीलंका के उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों में पाए जाते हैं। इनकी लगभग यह 25 सेंटीमीटर लंबे इन जानवर का वजन 275 ग्राम तक होता है। इनका जीवन काल लगभग 12 से 15 वर्ष का होता है। वास्तव में स्लेंडर लॉरिस की दो प्रजातियां हैं, एक आती है रेड स्लेंडर लॉरिस जो और दूसरी आती है grey slender loris. International Union for Conservation of Nature की लाल आ, लाल सूची में रेड स्लेंडर लॉरिस को लुप्त प्राय के सूची में घोषित कर दिया गया है, तब जबकि आईयूसीएन द्वारा ग्रे द्वारा जारी ग्रे स्लेंडर लॉरिस को संकटापन्न के रूप में में सूचीबद्ध किया गया। इसमें इम्पोर्टेंट पॉइंट आता है कि भारत को भारत का पहला स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य कहाँ खोला गया है, इसकी अधिसूचना का गठन कहाँ किया गया है? तमिलनाडु में। यह कंदावुर स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य के नाम से जाना जाएगा, जिसका विस्तार तमिलनाडु के करूर और डिंडीगुल जिलों में होगा। स्लेंडर लॉरिस की दो प्रजातियां हैं, जिसमें एक आती है रेड स्लेंडर लॉरिस, दूसरी आती है grey slender loris. Red slender loris को आईयूसीएन की लाल सूची में लुप्तप्राय प्रजाति के रूप में घोषित किया गया है और जो ग्रे स्लेंडर लॉरिस को आईयूसीएन की संकटापन्न प्रजाति के रूप में घोषित किया गया है।
देश का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व के बारे में 21 सितंबर 2022 को तमिलनाडु सरकार द्वारा पाक की खाड़ी में देश के पहले डुगोंग रिजर्व संरक्षण रिजर्व की स्थापना हेतु अधिसूचना जारी की गई। यह रिजर्व 448 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में विस्तृत होगा और इस रिजर्व का विस्तार तंजावुर और पट्टू पुदुकोट्टई जिलों के तटीय जल तक होगा। ज्ञातव्य है कि डुगोंग विश्व में सबसे बड़े शाकाहारी स्तनपायी जलीय जीव होते हैं जो समुद्री गाय के नाम से जाने जाते हैं। डुगोंग डुगोन है और भारतीय वन्यजीव संस्थान के अनुसार डुगोंग भारत की मन्नार की खाड़ी, पाक की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी और अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में पाई जाते हैं। डुगोंग से रिलेटेड क्वेश्चन यूपीएससी में पूछा जा चुका है और यह इस बार आने की संभावना है क्योंकि पहली बार तमिलनाडु पहली बार यहाँ पर डुगोंग संरक्षण रिजर्व को घोषित किया गया है, जो कहाँ पर तमिलनाडु सरकार के द्वारा पाक की खाड़ी में देश के पहले संरक्षण रिजर्व की स्थापना की जाएगी। और यह कहाँ तंजावुर और पुडुकोट्टई जिलों के तटीय जल जल तक होगा। डुगोंग विश्व में सबसे बड़े शाकाहारी स्तनपायी जीव जलीय जीव होती हैं जिसे समुद्री गाय के नाम से जाना जाता है। भारत का पहला हिमस्खलन निगरानी रडार 20 सितंबर 2022 को सिक्किम में भारत के पहले अपने तरह के हिमस्खलन निगरानी रडार का उद्घाटन किया गया। इसकी स्थापना भारतीय थल सेना एवं रक्षा भू सूचना विज्ञान और अनुसंधान प्रतिष्ठान द्वारा की गई। यह रडार हिमस्खलन के ट्रिगर होने के तीन सेकंड के अंदर उसका पता लगा सकती है, जिससे यह अत्यधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में सैनिकों की जान बचाने और संपत्ति के नुकसान को कम करने में मदद करेगा। यह रडार सूक्ष्म तरंगों के उपयोग के माध्यम से माध्यम से हिमस्खलन का पता लगाएगा। इसकी जो विशेषता है, इसे सिक्किम में स्थापित किया जाएगा, जो भारत का पहला हिमस्खलन निगरानी रडार होगा। इसकी स्थापना भारतीय थल सेना और रक्षा भू सूचना विज्ञान और अनुसंधान प्रतिष्ठान के द्वारा की जाएगी और इसमें हिमस्खलन के ट्रिगर होने के तीन सेकंड के अंदर उसका पता चल जाएगा और यह रडार सूक्ष्म तरंगों के प्रयोग के माध्यम से हिमस्खलन का पता लगाता है। अब पढ़ते हैं तराई हाथी अभ्यारण्य के बारे में। हाल ही में तराई हाथी अभ्यारण्य की स्थापना हेतु पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा इसकी मंजूरी प्रदान की गई। यह हाथी अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में स्थापित किया गया है। यह देश का तैंतीसवां हाथी अभ्यारण्य जबकि उत्तर प्रदेश का दूसरा हाथी अभ्यारण्य है। अभी हमने पहले पढ़ा है कि देश का जो तिरपनवा बाघ अभ्यारण्य बना हुआ है वह रानीपुर बाघ अभ्यारण्य है, जो उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले में स्थापित किया जाएगा। और जो अभी हाथी अभ्यारण्य जो तैंतीसवां हाथी अभ्यारण्य है वह उत्तर प्रदेश के दूसरा हाथी अभ्यारण्य होगा और इसे हाल ही में स्थापित किया गया। तराई हाथी अभ्यारण्य की स्थापना तीन हजार बहत्तर दशमलव छत्तीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है। यह यह हाथी अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के चार जिलों लखीमपुर खीरी, बहराइच, पीलीभीत, शाहजहांपुर में विस्तृत है। साथ ही यह पीलीभीत बाघ अभ्यारण्य, दुधवा बाघ अभ्यारण्य, बिकेशनपुर पक्षी अभ्यारण्य, कतर्निया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य, दुधवा बफर जोन और दक्षिणी खीरी वन विभाग जोन के वन क्षेत्र में विस्तृत है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो तराई बाघ अभ्यारण्य है, हाथी अभ्यारण्य है, वह इसके किस किस जिलों से होकर गुजरता है या किस किस क्षेत्रों में विस्तृत है। पहला आता है लखीमपुर खीरी, फिर बहराइच, पीलीभीत, शाहजहाँपुर। और पीलीभीत बाघ अभ्यारण्य, दुधवा बाघ अभ्यारण्य, किशनपुर पक्षी अभ्यारण्य, कतरनिया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य से रिलेटेड क्वेश्चन पहले अभी लास्ट ईयर 2022 में पूछा गया कि इसकी स्थापना कब की गई थी, जिसे 1975 में स्थापित किया गया था। दूसरा आता है इसमें दुधवा बफर जोन और दक्षिणी खीरी वन प्रभाग जोन के वन क्षेत्र को विस्तृत किया गया। ध्यातव्य है कि तराई हाथी अभ्यारण्य की स्थापना प्रोजेक्ट एलिफेंट के तहत की गई है। इसके जो हाथी अभ्यारण्य की स्थापना किसके अंतर्गत की जाती है? प्रोजेक्ट एलिफेंट के अंतर्गत। प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत उन्नीस सौ बानवे में हुई थी और उत्तर प्रदेश के हाथी रिजर्व में पहला हाथी रिजर्व, उत्तर प्रदेश का पहला हाथी अभ्यारण्य है उत्तर प्रदेश हाथी रिजर्व उत्तर प्रदेश का पहला हाथी अभ्यारण्य है। इसका क्षेत्रफल सात सौ चवालीस वर्ग किलोमीटर है। इसकी स्थापना 9 सितंबर 2009 को प्रोजेक्ट एलिफेंट के तहत की गई थी। अब पढ़ते हैं भारत में हाथी अभ्यारण्यों की सूची के बारे में, जिसमें रायला हाथी अभ्यारण्य जो पहला है जिसे 2003 में स्थापित किया गया था, यह आंध्र प्रदेश का है। दूसरा आता है कामेंग हाथी अभ्यारण्य जो अरुणाचल प्रदेश में है, जिसे 2002 में स्थापित किया गया। तीसरा आता है दक्षिणी अरुणाचल प्रदेश में बाघ हाथी अभ्यारण्य जिसे अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, इसे 2008 में स्थापित किया गया। सोनितपुर हाथी अभ्यारण्य असम में स्थित है, यह 2003 में स्थापित किया गया। दिहिंग पटकई हाथी अभ्यारण्य असम में है, जिसे 2003 में स्थापित किया गया। कांचीरंगा कार्बी एगलोंग हाथी अभ्यारण्य यह भी असम में है, जिसे 2003 में स्थापित किया गया। धनसिरी लुंगडिंग हाथी अभ्यारण्य यह भी असम में है, जिसे 2003 में स्थापित किया गया। चिरांग रिपु हाथी अभ्यारण्य यह भी असम में है, जिसे 2003 में स्थापित किया गया। बादलखोल तमोर पिंगला यह छत्तीसगढ़ में है, इसे 2011 में स्थापित किया गया। लेमरू हाथी अभ्यारण्य यह भी छत्तीसगढ़ में है, इसे 2012 में स्थापित किया गया। अब आता है सिंहभूमि हाथी अभ्यारण्य यह झारखंड में है, जिसे 2001 में स्थापित किया गया। मैसूर हाथी अभ्यारण्य कर्नाटक में स्थित है, जिसे 2002 में स्थापित किया गया। दांडली हाथी अभ्यारण्य जो कर्नाटक में स्थित है, इसे भी 2015 में स्थापित किया गया। वायनाड हाथी अभ्यारण्य केरल में स्थित है, इसे 2002 में स्थापित किया गया। अब आता है नीलांबुर हाथी अभ्यारण्य केरल में स्थित है, जो 2002 में स्थापित हुआ। अन्नामुदी हाथी अभ्यारण्य केरल में स्थित है, इसे 2002 में स्थापित किया गया। पेरियार हाथी अभ्यारण्य केरल में स्थित है, इसे भी 2002 में स्थापित किया गया। केरल में कंटिन्यू तीन अभ्यारण्य को 2002 में स्थापित किया गया। अब आता है गारो हिल्स हाथी अभ्यारण्य, यह मेघालय में स्थित है, इसे 2001 में स्थापित किया गया। फिर आता है इटंगी हाथी अभ्यारण्य जो नागालैंड में है, इसे 2005 में। सिंगफांग हाथी अभ्यारण्य नागालैंड में 2018 में। मयूरभंज हाथी अभ्यारण्य उड़ीसा में 2001 में। महानदी हाथी अभ्यारण्य उड़ीसा में 2002 में। संबलपुर हाथी अभ्यारण्य उड़ीसा में स्थित है, इसे 2002 में।
तथा नीलगिरी हाथी अभ्यारण्य तमिलनाडु को 2003 में, कोयम्बटूर हाथी अभ्यारण्य तमिलनाडु 2003 में, अन्नामलाई हाथी अभ्यारण्य तमिलनाडु में स्थित है जिसे 2003 में स्थापित किया गया। श्री बिल्लीपुत्तुर हाथी अभ्यारण्य तमिलनाडु में है जो 2003 में स्थापित किया गया और अगस्त मलाई हाथी अभ्यारण्य तमिलनाडु में है जिसे 2022 में स्थापित किया गया। उत्तर प्रदेश हाथी अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में है जो 2009 में स्थापित किया गया। तराई हाथी अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में है जो 2022 में स्थापित किया गया, जो उत्तर प्रदेश का दूसरा और यह देश का तैंतीसवां हाथी अभ्यारण्य है। शिवालिक हाथी अभ्यारण्य उत्तराखंड में है जो 2002 में स्थापित किया गया। मयूर झरना हाथी हाथी अभ्यारण्य पश्चिम बंगाल में है जिसे 2002 में स्थापित किया गया। फिर आता है पूर्वी द्वार हाथी अभ्यारण्य जो पश्चिम बंगाल में, इसे 2002 में स्थापित किया गया। ये भारत के प्रमुख हाथी अभ्यारण्य हैं, जिसमें तिरपनवा उत्तर प्रदेश का बना है। अब पढ़ते हैं तीन हिमालयी पौधे आयुसीएन की लाल सूची में शामिल। हाल ही में हिमालय क्षेत्र में पाए जाने वाले तीन औषधि पौधे की प्रजातियों को आयुसीएन की संकटग्रस्त प्रजातियों की लाल सूची में शामिल किया गया। ये तीन पादप प्रजातियां मीजोट्रॉपिक पेलिटा, फ्रिटिलोरिया सिरहोरा और डेक्टाई डेक्टाइलोरिजा हतागिरिया है, हैं। मीजोट्रॉपिक पेलिटा को सामान्यतः पटवा के रूप में जाना जाता है। यह एक सदाबहार झाड़ी है जिसका वितरण सीमित है। यह उत्तराखंड का एक स्थानिक पौधा होता है और इस पौधे को गंभीर रूप से संकटग्रस्त सूची में सूचीबद्ध किया गया। फ्रीटिलोरिया सिरोहोरा सिरोहोसा को सामान्यतः हिमालयी फ्रीटेरनी के रूप में जाना जाता है। यह एक बारहमासी बल्बनुमा जड़ी बूटी है। इसे आयुसीएन की लाल सूची में एक सुवेद्य सूची में सूचीबद्ध किया गया है। फिर आता है डेक्टा डेक्टाइलोरिजा हतागिरिया। इसे सामान्यतः सलाम पांजा के रूप में जाना जाता है, जो एक बारहमासी कंद प्रजाति है। यह हिंदू कुश अफगानिस्तान, भूटान, चीन, भारत, नेपाल तथा पाकिस्तान के हिमालयी क्षेत्र की स्थानिक प्रजाति है। इस पौधे को आयुसीएन की लाल सूची में लुप्त प्राय के घोषित रूप में घोषित किया गया। इसमें तीन हिमालयी पौधे की लाल सूची कौन कौन शामिल किया गया है? तीन प्रजातियों में पहली आती है मेजोट्रॉपिक्स पेलेटा, जिसे गंभीर रूप से संकटग्रस्त घोषित किया गया है, यह उत्तराखंड की है। दूसरी आती है फ्रीटिलोरिया सिरहोसा। फ्रीटिलोरिया सिरहोसा या हिमालयी फ्रिटिलरी के नाम से जाना जाता है। इसे आयुसीएन की सुवेद्य सूची में शामिल किया गया। फिर आता है डेक्टालोरिजा हतागिरिया। यह सलाम पांजा के रूप में जाना जाता है और यह अफगानिस्तान, हिंदू कुश, अफगानिस्तान, भूटान, चीन, भारत, नेपाल तथा पाकिस्तान के हिमालयी क्षेत्र की स्थानिक प्रजाति है। इसे आयुसीएन की रेड लिस्ट में लुप्त प्राय घोषित किया गया। अब पढ़ते हैं भारत के पचहत्तर रामसर स्थल के बारे में। तेरह अगस्त 2022 को केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा जारी विज्ञप्ति के अनुसार भारत की ग्यारह नई आर्द्रभूमियों को रामसर स्थलों की सूची में शामिल किया गया। इस प्रकार भारत के पचहत्तरवें वर्ष में देश के रामसर स्थलों की कुल संख्या बढ़कर पचहत्तर हो गई है। इसमें कुल क्षेत्रफल तेरह हज़ार, तेरह लाख छब्बीस हज़ार छः सौ सतहत्तर हेक्टेयर में यह आच्छादित है। इनमें ग्यारह नए स्थलों में, जिनमें तमिलनाडु के चार, उड़ीसा के तीन, जम्मू कश्मीर के दो, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के एक एक स्थलों को आ, को नया स्थल के रूप में स्थित किया गया। भारत में रामसर स्थलों की संख्या तमिलनाडु में चौदह है, जो कि सर्वाधिक है, और रामसर स्थलों में उत्तर प्रदेश में दस दूसरे नंबर पर आता है। इन ग्यारह नई आर्द्रभूमि का विवरण देख लेते हैं, जिसमें पहला आता है तमपारा झील, जो उड़ीसा के गंजाम जिले में स्थित है, जो मीठे पानी की सर्वप्रमुख झीलों में से एक है। दूसरी हीराकुंड जलाशय, जो उड़ीसा के संबलपुर जिले में महानदी पर स्थित है, यह मिट्टी के सबसे लंबे बांधों में से एक है। फिर आता है अंशुपा झील, यह उड़ीसा के कटक के जिले में स्थित है, यह उड़ीसा की सबसे बड़ी ताज़ी पानी की झील है। फिर आता है यशवंत सागर, जो इंदौर क्षेत्र में स्थित दो, मध्य प्रदेश के इंदौर क्षेत्र में स्थित दो महत्वपूर्ण पक्षी क्षेत्रों में से एक है। मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र में स्थित सबसे महत्वपूर्ण पक्षी स्थलों में से एक है। फिर आता है चित्रांगुडी पक्षी अभ्यारण्य, यह अभ्यारण्य तमिलनाडु के रामनाथपुरम जिले में स्थित है। फिर आता है सुचिंद्रम थेरूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स, यह तमिलनाडु के कन्याकुमारी जिले में स्थित सुचिंद्रम थेरूर मानाकुडी संरक्षण रिजर्व का हिस्सा है। फिर आता है बडुवूर पक्षी अभ्यारण्य, यह तमिलनाडु के तिरुवरूर जिले के नीदामंगलम तालुक में स्थित है। फिर आता है कांजी कांजी रंगकुलम पक्षी अभ्यारण्य, यह तमिलनाडु के रामनाथपुरम जिले में स्थित एक संरक्षित क्षेत्र है। फिर आता है थाड़े क्रीक फ्लेमिंगो अभ्यारण्य, यह महाराष्ट्र के मुंबई के उपशहर में स्थित है। फिर आता है हाईगम आर्द्रभूमि संरक्षण रिजर्व, यह स्थल जम्मू कश्मीर के बारामूला के जिले में स्थित है। फिर आता है सालबुंग आर्द्रभूमि संरक्षण रिजर्व, यह भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। यह आर्द्रभूमि जलभृत के पुनर्भरण के लिए महत्वपूर्ण उत्तरदायी है। एक ग्यारह आर्द्रभूमियाँ हैं जिनको जिनका विवरण दिया गया है, जो हाल ही में शामिल की गई हैं, जिसमें से तमिलनाडु की चार रही हैं, उड़ीसा की तीन, जम्मू कश्मीर की दो और मध्य प्रदेश महाराष्ट्र की एक एक है। अब पढ़ते हैं भारत में स्थित जो प्रेजेंट में पचहत्तर हैं उनके बारे में। इसमें जो सर्वाधिक है मन जो तमिलनाडु की सर्वाधिक है जो चौदह है उनके बारे में पढ़ते हैं। पहली है मन्नार की खाड़ी समुद्री जीवमंडल रिजर्व, फिर दूसरी आती है पॉइंट कैलीमियर वन्यजीव पक्षी अभ्यारण्य, तीसरी आती है पिचवरम मैंग्रोव, चौथी आती है पल्ली करनई मार्स रिजर्व फॉरेस्ट, पांचवी आती है बेल्लोड पक्षी अभ्यारण्य, छठवीं आती है कुथनकुलम पक्षी अभ्यारण्य, सातवीं आती है करीकली पक्षी अभ्यारण्य और आठवीं आती है उदया मार्थंदापुरम पक्षी अभ्यारण्य, नौवीं आती है वेदांथल पक्षी अभ्यारण्य, दसवीं बेनन्नूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स और ग्यारहवीं आती है चित्रांगुडी पक्षी अभ्यारण्य, बारहवीं आती है सुचिंद्रम थेरूर वेटलैंड और तेरहवीं आती है बुडुवुर पक्षी अभ्यारण्य और कांजीकुलम पक्षी अभ्यारण्य इसकी चौदहवीं पक्षी अभ्यारण्य है। अब पढ़ते हैं उत्तर प्रदेश की जो दूसरे नंबर पर आता है, जिसमें टोटल दस संख्या है। पहली है ऊपरी गंगा नदी, दूसरी आती है हैदरपुर आर्द्रभूमि, तो तीसरी आती है बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य और चौथी आती है समरसपुर पक्षी अभ्यारण्य, पांचवी आती है पार्वती अर्गा पक्षी अभ्यारण्य, छठवीं आती है समान पक्षी अभ्यारण्य, सातवीं आती है सूर सरोवर, आठवीं सांडी पक्षी अभ्यारण्य, नौवीं नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य और दसवीं सरसई नरवर झील इसके अंतर्गत आती है। अब पढ़ते हैं पंजाब की जो छः, जो तीसरे नंबर पर है, छः तीसरे नंबर पर पंजाब और उड़ीसा दोनों हैं, जो छः छः नंबर छः छः संरक्षण क्षेत्र हैं इसमें। पंजाब में ब्यास संरक्षण रिजर्व, हरीके झील, रोपड़, केशोपुर मियानी सामुदायिक रिजर्व, कांजली नागल वन्यजीव अभ्यारण्य। उड़ीसा में है चिल्का झील, सतकोशिया गॉर्ज, भितरकनिका मैंग्रोव, तमपारा झील, हीराकुंड जलाशय, अंशुपा झील। जम्मू कश्मीर में भी पांच हैं, बुलर झील, होकेरा आर्द्रभूमि, सुरेंसर मानसर झील, हाईगम आर्द्रभूमि संरक्षण रिजर्व और सालमुंग आर्द्रभूमि रिजर्व आते हैं। फिर आता है गुजरात में चार हैं, नल सरोवर, थोल झील वन्यजीव अभ्यारण्य, वधवाना आर्द्रभूमि, खिजड़िया वन्यजीव आर्द्र अभ्यारण्य आता है। मध्य प्रदेश में भी चार आती है, इसमें भोजपुर भोज आर्द्रभूमि, सांख्य सागर, सिरपुर आर्द्रभूमि और यशवंत सागर। हिमाचल प्रदेश में पोंगभान झील, चंद्रताल आर्द्रभूमि, रेणुका आर्द्रभूमि जो सबसे छोटा है। फिर केरल में आता है बेम्बनाथ कोल आर्द्रभूमि, अष्टमुदी आर्द्रभूमि और सस्ताथनम कोटा झील आती है। महाराष्ट्र में नांदुर मध्यमहेश्वर लोनार झील, थाणे क्रीक फ्लेमिंगो अभ्यारण्य। लद्दाख में दो है, तुसु मोरोरी, तुसुकर आर्द्रभूमि कॉम्प्लेक्स। हरियाणा में दो है, भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य और सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान। और राजस्थान में दो आती है, सांभर जीव झील झील और केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। पश्चिम बंगाल में आती है सुंदरबन आर्द्रभूमि जो सबसे बड़ा है और पूर्वी कलकत्ता आर्द्रभूमि। उत्तराखंड की एक है आसन संरक्षण रिजर्व, गोवा की एक है नंदा झील, कर्नाटक की एक रंगना थिट्टू पक्षी अभ्यारण्य, आंध्र प्रदेश की एक कोलेरू झील, बिहार की एक काबरताल झील आर्द्रभूमि, असम की एक दीपोर बील, मणिपुर की एक लोकटक झील, मणि मिजोरम की पाला आर्द्रभूमि और त्रिपुरा की रुद्रसागर झील है। ये प्रमुख आर्द्रभूमियाँ हैं जो टोटल पचहत्तर हैं। अब पढ़ते हैं विश्व की पहली फिशिंग कैट गणना के बारे में। पाँच जून 2022 को विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर चिल्का विकास प्राधिकरण द्वारा जारी एक वक्तव्य के अनुसार उड़ीसा स्थित चिल्का झील में कुल एक सौ छिहत्तर फिशिंग कैट हैं। फिशिंग कैट की घटना द फिशिंग कैट प्रोजेक्ट के सहयोग से चिल्का विकास प्राधिकरण के द्वारा की गई है। यह विश्व में फिशिंग कैट की पहली गणना है जो किसी संरक्षित क्षेत्र नेटवर्क के बाहर संचालित की जाती है। फिशिंग कैट एक जंगली बिल्ली है जो कि एक दुर्लभ प्रजाति होती है, जिसका वैज्ञानिक नाम प्रियोनेलुरस बिबेरिनस है, जो जिसका आकार सत्तावन से अठहत्तर सेंटीमीटर तथा वजन पाँच से सोलह किलोग्राम तक होता है। ज़्यादातर आर्द्रभूमि क्षेत्र में मैंग्रोव आवासों में पाई जाती है। भारत में ज़्यादातर सुंदरबन क्षेत्र के मैंग्रोव वन हिमालय वन।
हिमालय की तलहटी तथा पश्चिमी घाट में पाए जाते हैं। फिशिंग कैट को अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ की लाल सूची में सूचीबद्ध किया गया है। जंगली जीवों और वनस्पतियों की संकटग्रस्त प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार अभिसमय के अनुच्छेद चार में परिशिष्ट दो की सूची में शामिल किया गया है। भारत में फिशिंग कैट को वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची एक में शामिल किया गया है और वर्ष 2022 में फिशिंग कैट की पश्चिम बंगाल में राज्य का राजकीय पशु घोषित किया गया। फिशिंग कैट को कहाँ का राजकीय पशु घोषित किया गया है? पश्चिम बंगाल का। इसके अतिरिक्त वर्ष 2020 में चिल्का विकास प्राधिकरण फिशिंग कैट को चिल्का झील का दूत घोषित किया गया है। ध्यातव्य है कि चिल्का झील पश्चिम जल की भारत की सबसे बड़ी झील होने के साथ ही पूर्वी तट की सबसे बड़ी झील है। इसमें विश्व की पहली फिशिंग कैट गणना किसके द्वारा की गई है? उड़ीसा स्थित चिल्का झील में कुल एक सौ छिहत्तर फिशिंग कैट हैं। इसकी गणना विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर चिल्का विकास प्राधिकरण के द्वारा जारी रिपोर्ट के वक्तव्य के अनुसार की गई। देश का बावनवा बाघ अभ्यारण्य, इसमें अभी तक हमने तिरपन बाघ अभ्यारण्य पढ़ा था, ये बावनवे बाघ अभ्यारण्य के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। सोलह मई 2022 को राजस्थान सरकार द्वारा रामगढ़ विषधारी बाघ अभ्यारण्य के गठन की अधिसूचना जारी की गई। रामगढ़ विषधारी बाघ अभ्यारण्य राजस्थान के बूंदी, भीलवाड़ा और कोटा जिलों में विस्तृत है। यह देश का बावनवा बाघ अभ्यारण्य है। यह नव अधिसूचित रामगढ़ विषधारी बाघ अभ्यारण्य में दक्षिण में मुकुंदरा हिल बाघ अभ्यारण्य और पूर्वोत्तर में रणथंभौर बाघ अभ्यारण्य के बीच बाघ आवास शामिल है। फरवरी 2021 में तमिलनाडु सरकार द्वारा श्री बिल्ली पुथुर गिलहरी वन्यजीव अभ्यारण्य एवं मेघामलाई वन्यजीव अभ्यारण्य को श्री बिल्ली पुथुर मेघामलाई बाघ अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया गया था। रामगढ़ विषधारी धारी बाघ अभ्यारण्य के बारे में यह इसका आंतरिक क्षेत्र चार सौ इक्यासी दशमलव इक्यानवे वर्ग किलोमीटर है, बफर क्षेत्र एक हज़ार उन्नीस दशमलव अंठानवे वर्ग किलोमीटर और संपूर्ण क्षेत्र एक हज़ार पाँच सौ एक दशमलव नवासी वर्ग किलोमीटर। राजस्थान में स्थित बाघ अभ्यारण्य जिसमें रणथंभौर, सरिस्का, मुकुंदरा हिल, रामगाड़ी, विस्तारी। सर्वाधिक बाघ अभ्यारण्य मध्य प्रदेश एवं महाराष्ट्र में है जिनकी संख्या छः है। भारत में सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य नागार्जुन श्रीशैलम आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। यहाँ पर ये पर्यावरण से संबंधित मुद्दे हमारे फिनिश होते हैं, जिसमें हमने बाघ अभ्यारण्य के बारे में पढ़ा, पढ़ा, रामसर संधि के बारे बारे में पढ़ा, हरियाणा जो हाथी संरक्षण रिजर्व है उनके बारे में पढ़ा, या पर्यावरण से संबंधित पूरी घटनाओं को, को कंप्लीट किया गया है। और इसी तरीके के क्वेश्चन इसमें आते हैं कि जो हाल ही में घोषित किए गए हैं और हाल ही में इनका कौन सा रैंक है, इनसे रिलेटेड और इनका विस्तार किस किस राज्यों या फिर किस किस ज़िले में है, जो बाघ अभ्यारण्य है या फिर जो जो अरे रामसर साइट है और किस प्रजाति को किस सूची में आईयूसीएन के किस सूची में सम्मिलित किया गया है, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। तो इसको आप बार बार देखिए और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को नोट कर लीजिए जो एग्जाम के लिए रिवीजन करने के लिए काफ़ी सहायक होंगे। और भी इसी तरीके के वीडियो को देखने के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।